तो मुझे नहीं पता कि आप लोगों ने इससे पहले के चार पार्ट्स को देखे हैं कि नहीं देखे हैं। जिन्होंने देखा है अच्छी बात है, जिन्होंने नहीं देखा वो भी अच्छी बात है। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं और आज हम इस वीडियो में बात करेंगे पादप आकार की, यानी इससे जुड़े हुए जो भी पादप के भाग होते हैं, जैसे जड़ हो गया, यहाँ पे हम उसके बाद देखेंगे अपास्थनिक जड़ होता है, मुसला जड़ होता है, उसके कई पार्ट होते हैं, जैसे तना हो गया। तो ये सब कुछ हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। पत्ती, पुष्प, इससे जुड़े कई सारे क्वेश्चन एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। तो इस वीडियो को आखिरी तक देखिए। अगर आपने इससे पहले की वीडियो देख रखा है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं देखा है तो ज़रूर एक बार जाकर के चेकआउट कर लीजिएगा अगर आप सीरियस हो अपने एग्जाम को लेकर के। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं जड़। देखिए जड़ यहाँ पे क्या है, तो जड़ क्या होता है? जड़ मूलांकुर से विकसित होने वाला पौधों का अवरोही भाग होता है, यानी मूलांकुर से ये विकसित होता है। सबसे पहले तो ये चीज़ आपको अच्छे से याद रखना है। जड़ की प्रमुख विशेषताओं के बारे में ध्यान में रखिएगा, क्योंकि कथन के रूप में क्वेश्चंस एनटीपीसी एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं, या फिर आप अगर पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं तो वहाँ पर भी ये इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो जड़ पौधों के अक्ष का अवरोही भाग जो कि मूलांकुर से विकसित होता है। जड़ सदैव प्रकाश से दूर भूमि में वृद्धि करती है, यानी यह तो आपको पता ही है कि जड़ भूमि के अंदर रहता है, यानी कि प्रकाश से दूर रहता है। जड़ों का रंग सफ़ेद या फिर मटमैला होता है। जड़ें सामान्यतः धनात्मक गुरु गुरुत्वानुवर्ती तथा ऋणात्मक प्रकाशानुवर्ती होती है। यानी कि कहने का मतलब कि जड़ क्या होता है, गुरुत्वानुवर्ती होता है, धनात्मक रूप से ऊपर की तरफ ये जाता है और ऋणात्मक रूप से प्रकाशानुवर्ती होता है। जड़ पर एक कोशिकीय रोम पाए जाते हैं, एक कोशिकीय रोम होता है। जड़ का सिरा मूल गोप यानी रूट कैप द्वारा सुरक्षित रहता है। किसके द्वारा? मूल गोप के द्वारा सुरक्षित रहता है। जड़ के कार्य क्या क्या होते हैं? तो जड़ पौधों को भूमि में स्थिर रखती है। मूल रोम तथा जड़ों के जोड़ जड़ों के कोमल भाग जल और घुलित खनिज लवणों का अवशोषण करते हैं। जड़ें अवशोषित जल और खनिज लवणों को ऊपर की ओर तने और पत्ती में संवहन करती हैं। कुछ जड़ें अपने अंदर भोज्य पदार्थों का संग्रह भी करती हैं। तो ये सभी के सभी जड़ के प्रमुख कार्य हैं। तो क्वेश्चंस के फॉर्मेट में इस तरह से पूछा जा सकता है कि निम्नलिखित में से कौन सा जड़ का कार्य नहीं है, तो ध्यान रखना ज़रूरी है, राइट। इसके बाद आता है कि जड़ों का मुख्य कार्य क्या होता है। तो जड़ों का पौधों की जड़ों का मुख्य कार्य होता है भूमि से जल व पोषक तत्वों का अवशोषण तथा पौधों को सहारा प्रदान करना है। जड़ें कितने प्रकार की होती हैं? तो दो प्रकार की होती है, एक अपास्थनिक और एक होता है मुसला जड़ें। दोनों प्रकार के बारे में हम एक एक करके देख लेते हैं। सबसे पहले आता है अपास्थनिक जड़। तो अपास्थनिक जड़ों की प्रमुख विशेषता क्या होती है? यह मूलांकुर के अतिरिक्त पादप शरीर के किसी अन्य भाग से विकसित होते हैं। ये एक बीजपत्रीय पौधों में पाई जाती हैं। अपास्थनिक जड़ों में मूल मूलांकुर मूलांकर के बजाय, यानी जो मूल होता है, जड़ों में मूल होता है, मूलांकर के बजाय पौधों के किस भाग से निकलते हैं? तो अन्य भाग से निकलते हैं।
नेक्स्ट आता है, ये जो प्रश्न कई बार पूछा गया, इसको याद रखिएगा। जड़ों की कोशिकाओं में लंबे रोमों वाले भाग को क्या कहते हैं? मूल रोम कहा जाता है। घास तथा बरगद में किस प्रकार की जड़ें पाई जाती है? तो अपास्थनिक जड़ें पाई जाती हैं, अपास्थनिक जड़ें पाई जाती है। यानी कहने का मतलब ये हुआ कि जड़ों में जो मूल होता है, यानी अपास्थनिक जड़ों में मूल होता है, मूलांकुर के बजाय अन्य भाग से भी निकलते हैं। तो जैसा कि आप बरगद को देखते होंगे, इसके बहुत सारे जड़ होते हैं, ठीक है, तो यही बात हो जाती है। अब नेक्स्ट प्रश्न ये पूछा जा सकता है कि अपास्थनिक जड़ का रूपांतरण है, तो अपास्थनिक जड़ का रूपांतरण शकरकंद होता है, शकरकंद अपास्थनिक जड़ का रूपांतरण है। रेशेदार या फिर झकड़ा जड़ किस प्रकार की जड़ें हैं? तो झकड़ा जड़ें अल्पजीवी प्राथमिक जड़ें हैं, ये तने के आधार से निकलती हैं, तने के आधार से निकलती हैं। गेहूं के पौधों में किस प्रकार की जड़ें होती हैं? तो इसी प्रकार की यानी कि जकड़ा जड़ें पाई जाती हैं। पान का लता में बनने वाली जड़ को कौन स-, आ, वाली जड़ कौन सी होती है? तो आरोही जड़ होता है, आरोही जड़। कौन सा पादप आंशिक मूल परजीवी होती है? तो चंदन, आंशिक मूल परजीवी होता है तो चंदन, चंदन जो है। अपास्थनिक जड़ों का रूपांतरण कार्य के आधार पर ध्यान दीजिएगा। भोज्य पदार्थ संचित करने के लिए, जैसे कि, अ, शकरकंद जो है वो कंदील जड़े इसमें होता है। पुल, अ, पुलकित जड़े किसमें होता है? तो सातवर और डहेलिया में पुलकित जड़े होते हैं। तो इसको आप अच्छे से पढ़ करके एक बार याद कर लेना, खास करके जैसे कि यहाँ पे शकरकंद में याद रखना। आम, आमा हल्दी जो है, अ, ग्रंथिल जड़-, जड़ें होती हैं। तो ज़्यादातर ये पूछा वैसे नहीं जाता है, लेकिन कुछ कुछ चीज़ें हैं जो इंपॉर्टेंट है। जैसे बरगद में स्तंभ, स्तंभ मूल प्रकार की जड़ें होती हैं, ये याद रखना। मक्का गना में अवस्तंभ मूल के होते हैं। पान और पोतोस में आरोही मूल के जड़ें होती हैं, ठीक है। तो आप इनको एक बार देख लेना, पीडीएफ जब आपको Telegram पर डाल दिया जाएगा तो वहाँ से आप एक बार याद कर लेना। अब नेक्स्ट आता हमारा मुसला जड़ें। जैसा कि हमने देखा था कि जड़ के दो प्रकार होते हैं, अपास्थनिक जड़ और एक होता है मुसला जड़। अपास्थनिक जड़ के बारे में आपको बताया गया, अब हम बात करेंगे मुसला जड़ के बारे में। तो मुसला जड़ का निर्माण कौन करता है? तो प्राथमिक मूल एवं इनकी शाखाएं मिलकर के मुसला तंत्र का निर्माण करते हैं। मुसला जड़ों की प्रमुख विशेषताएं क्या है? तो इसमें मूलांकुर विकसित होकर मुख्य जड़ का निर्माण करते हैं। इस प्रकार की जड़ें द्विबीजपत्री पौधों में पाई जाती हैं। द्विबीजपत्री एक बीजपत्री के बारे में हमने इससे पहले वाली वीडियो में बात किया हुआ है, आप उसको देख लेना। इसके बाद नेक्स्ट आता है कि किस प्रकार के पौधों की जड़ों में गांठें पाई जाती हैं? तो लेग्यूमिनेसी जो पौधे होते हैं उनमें गांठें पाई जाती हैं। चुकंदर, चुकंदर के पौधे का कौन सा भाग है? यानी चुकंदर जो है, चुकंदर के पौधे का कौन सा भाग है? मुख्य जड़ होता है। तर्कु, तर्कुरूपी जड़ किसकी होती है? तो मूली की जो जड़ें होती है वो तर्कुरूपी होती है। अब यहाँ पे देखिए प्रमुख मुसला जड़ों का रूपांतरण जो पूछा जाता है क्वेश्चंस, तो यहाँ पे याद रखेंगे प्रमुख जड़ें और रूपांतरण है। जैसे गाजर जो है वो शंकु आकार का होता है, मूली में तर्कुरूपी होता है, सलजम और चुकंदर में कुंभी रूप होता है। तो इसी तरह से बाकी को भी याद रखेंगे।
नेक्स्ट हम बात करेंगे तना के बारे में। तना क्या है? तो तना प्राकुर से बढ़ने वाला पादप का वायवीय भाग है जो पत्तियां, शाखाएं तथा पुष्प धारण करता है। पादप कली क्या है? तो एक भ्रूणीय टहनी होता है। पादप कली एक भ्रूणीय टहनी होता है। तने की प्रमुख विशेषताओं के बारे में अगर बात करें तो तना पौधों का अवरोही भाग है जो भूमि के विपरीत प्रकाश की ओर गति करता है। तने की अग्र सिरे पर कलिकाएं पाई जाती हैं जिनसे तना वृद्धि करता है। तने पर शाखाएं और पत्तियां भी लगती हैं। तने का आकार बेलनाकार, चपटा अथवा कोणीय होता है। ठीक है, कोणीय होता है। तो इस तरह के तने का आकार होता है। तने का मुख्य कार्य की बात करें तो तने का मुख्य कार्य जल, खनिज, लवण तथा प्रकाश संश्लेषी पदार्थों का संवहन करना होता है। तने के उस भाग को क्या कहते हैं जहाँ पत्ती उत्पन्न होती है? तो उसे पर्व या फिर असंधि कहा जाता है, आसंधि। ठीक है, तने का रूपांतरण कितने प्रकार का होता है? तो तीन प्रकार से तने का रूपांतरण होता है, एक भूमिगत, एक वायवीय और एक होता है उपवायवीय। तो ये तीन प्रकार से तने का रूपांतरण होता है। वायवीय तने किसे कहते हैं? तो जब संपूर्ण तना भूमि के ऊपर स्थित होता है उसे वायवीय तना कहा जाता है। संपूर्ण तना भूमि के ऊपर स्थित होता है उसे वायवीय तना कहते हैं। गुलाब, अंगूर, नागफनी, रस, रसकस तथा कोकोलोवा में किस प्रकार के तने पाए जाते हैं? वायवीय तने पाए जाते हैं। कुनैन जो मलेरिया के इलाज में प्रयोग की जाती है, एकदम वीवीआई है। सिनकोना पादप के किस भाग से प्राप्त होता है? तो छाल से। ये प्रश्न बहुत बार पूछा गया। सिनकोना की छाल से प्राप्त औषधि को मलेरिया के उपचार के लिए प्रयुक्त किया जाता है। किस कृत्रिम औषधि ने इस प्राकृतिक उत्पाद को प्रतिस्थापित कर दिया? तो क्लोरोक्विनिन जो होता है, क्लोरोक्विनिन, इसका इस्तेमाल अब जो कि किया जाता है, ये एक प्रकार का कृत्रिम औषधि है, यानी कि सिंथेटिक तरीके से बनाया गया। जो पहले सिनकोना की छाल का इस्तेमाल करके मलेरिया को ठीक किया जाता था, उपचार किया जाता था, उसके स्थान पर अब इसका इस्तेमाल किया जाने लगा। मलेरिया निदान हेतु आर्टीथर, आर्टीथर नामक औषधि किससे प्राप्त होता है? तो ये बीजीय पादप से प्राप्त होता है। किससे? बीजीय पादप से। अब देखिए नेक्स्ट आता है कि भूमिगत तना किसे कहते हैं। तो तने का वह भाग जो भूमि के अंदर पाया जाता है, जैसे आलू, हल्दी, अदरक। अब तो पता ही होगा कि भूमिगत तना किसे कहेंगे। तो आलू क्या है? आलू एक प्रकार का कंद होता है। ये प्रश्न कई बार पूछा जाता है, जैसे कि ये हो गया आलू, कौन सा रूपांतरित स्तंभ है, आलू हो गया, आलू का कौन सा भाग खाने योग्य है, तना। अदरक क्या है? तो प्रकंद होता है, यानी कंद और प्रकंद दोनों याद रखिएगा। आलू एक प्रकार का कंद होता है और अदरक प्रकंद होता है। छोटा सा तरीका बताता हूँ। आलू में छोटा वर्ड आप देख रहे हैं, आलू अदरक की तुलना में आलू छोटा वर्ड है, यानी छोटा सा आप देखेंगे तो आलू एक कंद होता है, ये भी छोटा है, यानी जैसे आलू में दो लेटर है, दो अक्षर है, तो यहाँ पे कंद में भी दो अक्षर है। पर अगर अदरक की बात करें तो अदरक में आप देखेंगे तो थोड़ा सा बड़ा दिख रहा है, यानी चार, चार अक्षर कहेंगे आप, तो प्रकंद में भी आप देखेंगे चार अक्षर दिखेगा, दिखेगा, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ पे याद रख पाएंगे। अदरक तना है, जड़ नहीं, क्योंकि इसमें नोड और आ, इंटरनोड होता है। ये प्रश्न एनटीपीसी में पूछा गया है, प्रीवियस में आप देखोगे तो। खाना बनाने एवं स्वाद हेतु प्रयोग किया जाने वाला अदरक जो एक राइजोम है क्या है? तो ये भूमिगत तना होता है। पौधे के कौन से भाग हल्दी, कौन से भाग हल्दी प्राप्त करता है? तो तना से। हल्दी के पौधे का कौन सा योग्य हिस्सा योग्य हिस्सा कौन सा, यानी खाने योग्य हिस्सा कौन सा? तो प्रकंद होता है। हल्दी और अदरक दोनों प्रकंद होता है, जबकि आलू कंद होता है। ठीक है, लहसुन की अभिलाक्षणिक गंध का क्या कारण है? तो सल्फर के कारण इसमें गंध होता है। कौन सा पदार्थ लहसुन में पाया जाता है? तो एलिसिन पाया जाता है। प्याज के छिलके उतारने पर आंसू आते हैं क्योंकि प्याज निष्कासित करते हैं सल्फेनिक अम्ल। ठीक है, सल्फेनिक अम्ल निष्कासित करते हैं। कौन सा पादप तना परजीवी होता है? तो अमरबेल जो है तना परजीवी है। नेक्स्ट आता है कि सल्क कंद पौधे की किस हिस्से का रूपांतरण है? तो सल्क कंद जो है वो तने का रूपांतरण है। प्याज में खाद्य पदार्थ किस रूप में संचित होता है? तो सेलुलोज के रूप में संचित होता है। प्याज में खाद्य पदार्थ किस रूप में संचित रहता है? तो सेलुलोज के रूप में संचित रहता है। और ये देखिए, हमेशा पूछा जाने वाला पॉइंट है कि भूमिगत तने का रूपांतरित रूप कौन कौन सा है? तो जैसे आलू आपका कंद हो गया, हल्दी, अदरक, केला, फर्न ये सब प्रकंद होता है। जिमीकंद, अरवी, कचालू ये सब उतना पूछा नहीं जाता है। प्याज, लहसुन याद रखिएगा, सल्क कंद होता है। ठीक है, खास करके आलू, अदरक और हल्दी ये तीन बहुत महत्वपूर्ण है, तो इनको याद रख लीजिएगा। जैसा आपको मैंने बताया उस तरह से याद रखिए, आपको आसानी से याद रहेगा। नेक्स्ट आता है कि पत्ती क्या है? तो पत्ती यानी तने तथा शाखाओं की पर्व संधियां से निकलने वाले पार्श्व असमान भाग को पत्ती कहा जाता है। पत्ती के प्रमुख कार्य की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप देख पाएंगे कि पत्तियाँ प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा पौधों के लिए भोजन का निर्माण करती हैं। पत्तियाँ प्रकाश संश्लेषण एवं शोषण के लिए विभिन्न गैसों का आदान प्रदान भी करता है। पत्तियाँ वाष्पोत्सर्जन को नियंत्रण भी करती है। पत्तियाँ कलिकाओं को सुरक्षा प्रदान करती हैं। यह कंटकों में रूपांतरित होकर पशु पक्षियों से पौधों की रक्षा करते हैं। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, आप यहाँ पे देखेंगे कि प्रतंतु में रूपांतरित होने पर यह कमज़ोर पौधों का मजबूत आधार प्रदान करता है तथा आरोहण में मदद करता है। कीटभक्षी पौधों में पीचर, ब्लेंडर आदि में रूपांतरित होकर के प्रोटीन युक्त पोषण में सहायता करती हैं। कुछ पत्तियां वर्धी प्रजनन और परागण में सहायक करती हैं। कुछ पत्तियां भोजन संग्रह का भी काम भी करता है। तो ये सब कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो पत्तियों के, पत्तियों का प्रमुख कार्य होता है। अब यहाँ पे आता है कि पत्तियाँ कितने प्रकार की होती हैं, तो ये दो प्रकार की होती है, एक सरल पत्ती और एक संयुक्त पत्ती। पौधों में गैसों का आदान प्रदान किसके माध्यम से होता है? तो पत्तियों में स्थित जो रंध्र होता है, जिसको इंग्लिश में स्टोमाटा कहा जाता है, छोटे छोटे छिद्र होता है, उसी के माध्यम से जो पौधों में गैसों का आदान प्रदान होता है। एक अक्ष तथा तने पर पत्तियों की व्यवस्था को क्या कहते हैं? तो पर्ण विन्यास कहा जाता है। समानांतर सिरा विन्यास किसमें पाया जाता है? एक बीजपत्री पौधों में। एक दलीय पौधे को दो दलीय पौधों में भेद करने में कौन सी विशेषता मदद करती है? तो सिरा विन्यास मदद करता है, अलग बनाती है सिरा विन्यास। किस प्रकार की पत्ती में पत्रकों की जो रचना होती है केंद्रीय सिरा के पास होता है? तो पेनेल पेनेटली संयुक्त पत्ती में। घटपर्णी किस प्रकार का पादप है? तो कीटाहारी पादप है, ये मांसाहारी होता है घटपर्णी। घटपर्णी पादपों का कौन सा भाग घट के रूप में रूपांतरित होता है? वीवीआई है, याद रखिएगा, संपूर्ण पत्ती जो है वो घट के रूप में रूपांतरित हो जाता है। नेक्स्ट प्रश्न आता है कि घटपर्णी, जो इसका वैज्ञानिक नाम यहाँ पे देख सकते हैं, नेपेन नेपेंथिस खासियाना जो है नामक दुर्लभ एवं आपातीय पौधा कहाँ पाया जाता है? तो मेघालय में पाया जाता है। पौधों का कौन सा भाग फूल बनने का उद्दीपन ग्रहण करता है? तो पर्ण यानी पत्तियां। अब इसके बाद बात करते हैं हम लोग पुष्प के बारे में, यानी फूल। पुष्प जो होता है, पुष्प क्या होते हैं? तो पुष्प पौधों के प्रजनन अंग होते हैं, जिसमें पौधों में लैंगिक प्रजनन की क्रिया होती है। जीवन चक्र की दृष्टि से पौधों का सबसे महत्वपूर्ण अंग होता है पुष्प। ये एकदम वीवीआई प्रश्न है, याद रखना है। जीवन चक्र की दृष्टि से पौधों का सबसे महत्वपूर्ण अंग पुष्प होता है। पुष्पों का अध्ययन हम लोग ऑलरेडी बात कर चुके थे, एंथोलॉजी होता है। पुष्प के कितने भाग होते हैं? तो पुष्प के चार भाग होते हैं, जिन्हें पुष्प चक्र कहते हैं। पुष्प चक्र पुष्पासन पर एक निश्चित क्रिया में व्यवस्थित होता है। पुष्प के जो भाग हैं चार प्रकार, आप यहाँ पे देख सकते हैं, बाह्य दलपुंज, दलपुंज, पुमंग और जयांग। पुमंग जो होता है वो नर जननांग होता है और जयांग होता है जो मादा जननांग होता है। तो ये भी प्रश्न पूछा जाता है कि पुष्प के पुरुष जननांग को क्या कहा जाता है, नर जननांग को क्या कहा जाता है? तो पुमंग कहते हैं और मादा जननांग को यहाँ पे जयांग कहा जाता है। तो ये दो भी अच्छे से याद रखिएगा। जिन पुष्पों में चा, जिन पुष्पों में चारों चक्र उपस्थित होते हैं उन्हें हम लोग पूर्ण पुष्प कहा जाता है, यानी ये जो चारों भाग रहेंगे उसे पूर्ण पुष्प कहते हैं, और अगर नहीं रहेगा तो अपूर्ण पुष्प कहते हैं। पुष्प के अंगों या फिर चक्रों की उपस्थिति के आधार पर पुष्प कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के, जो देख रहे हैं आप, पूर्ण पुष्प, अपूर्ण पुष्प। ठीक है, पुष्प जिस आधार पर उपस्थित होता है उसे हम लोग कहते हैं पुष्पासन। पुष्प का सबसे बाहरी चक्र होता है बाह्य दलपुंज, यानी कि इसको इंग्लिश में कैलिक्स कहते हैं हम लोग। प्रजनन के लिए फूलों में आवश्यक अंग कौन सा होता है? तो पुकेसर और स्त्री केसर, यानी जो नर जननांग और पुरुष, यानी जो मादा जननांग हो गया उसी को कहा था पुकेसर और स्त्री केसर। नेक्स्ट की पौधों में नर प्रजनन अंग को हम लोग कहते हैं पुकेसर, और पुकेसर के मुख्य भाग को क्या कहा था? पुकेसर के मुख्य भाग को परांगकोश अथवा पुतंतु कहते हैं। परागण कहाँ पर होते हैं, कहाँ पर पाए जाते हैं? तो परागकोश में। पौधों में अर्धसूत्री विभाजन के अध्ययन के लिए सबसे प्रयुक्त, सबसे उपयुक्त भाग कौन सा है? तो परागकोश ही होता है। ठीक है, परागकोश। पुष्पों का मादा जननांग क्या कहलाता है? तो स्त्री केसर या फिर कोर्पल्स कहते हैं, कार्पल, कार्पल, ठीक है, कार्पेल। तो ये ध्यान रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद नेक्स्ट आप देखेंगे कि पुष्प के मध्य में स्थित होता है, पुष्प के मध्य में स्थित होता है कार्पेल यानी कि स्त्री केसर। पुष्प में स्त्री केसर के शीर्ष भाग को क्या कहते हैं? वर्तिकाग्र कहा जाता है। वर्तिकाग्र जैसे केसर में आपने देखा होगा, अक्सर पूछा जाता है केसर से रिलेटेड। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन से ये वही है, केसर मसाला बनाने के लिए पौधे का कौन सा भाग उपयोग में लाया जाता है? तो वर्तिकाग्र यानी स्टीमे, स्टिग्मा, ठीक है। पुष्प में जयांग सर्वोच्च स्थान पर स्थित होता है और अंग नीचे स्थित होता है, इसे कहते हैं हम लोग अधो, अधोजयतांग, जयतांगता, अधोजयतांगता। एक लिंगी पुष्प किसमें पाया जाता है? तो पपीता में एक लिंगी पुष्प पाया जाता है। उभयलिंगी पुष्प किसमें होता है? तो सरसों में। यदि किसी उभयलिंगी पुष्प में पुमंग और जयांग अलग-अलग समय पर परिपक्व, परिपक्व होते हैं तो इस तथ्य को आ, क्या कहते हैं? तो भिन्न काल परिपक्वता कहा जाता है। पक्वता, भिन्न काल पक्वता मतलब अलग-अलग समय पर हो रहे हैं। लौंग क्या होता है? तो लौंग एक बंद कलिकाएं होते हैं, बंद कलियां होती हैं। नेक्स्ट होता है कि लौंग पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है? तो पुष्प की कली से। ये प्रश्न बहुत बार पूछा गया, इसको याद रखिएगा कि लौंग पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है? पुष्प की कली से प्राप्त होता है। केसर किसका सूखा मिश्रण होता है? तो फूल और बीज बनाने वाले भागों का ये मिश्रण होता है। दुनिया में सबसे बड़ा खिलने वाला पुष्प कौन सा है? तो रेफ्लेसिया सबसे बड़ा पुष्प होता है और वुल्फिया सबसे छोटा होता है। नेक्स्ट है कि परागण की विधियाँ कौन-कौन सी होती है? तो परागण की बहुत सारी विधियाँ हैं। वायु द्वारा परागण होता है, कीट द्वारा, जल द्वारा, जंतु परागण, पक्षी परागण और मेलिकोफिलिक्स होता है, चेरेप्टोफिलिक्स होता है, तो बहुत तरह के होते हैं, ठीक है। तो इनको याद रखिएगा। जैसे वायु द्वारा परागण को हम लोग क्या कहते हैं? एनीमोफिली, और उसी तरह से जल द्वारा होता है हाइड्रोफिली होता है, जंतु द्वारा मतलब पक्षी द्वारा पूछा जाता है एर्निथोफिली। तो ये सब कुछ अच्छे से याद रखिएगा, कई बार यहाँ से कई प्रश्न पूछे जाते हैं। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं फल। तो फल क्या होता है? तो फल एक परिपक्व अर्थात अथवा पूर्णतः निर्मित अंडाशय है जिसका निर्माण निषेचन के उपरांत होता है फल, ठीक है। पादपों में परिप-, परिपक्व अंडाशय पादप के किस भाग में परिवर्तित होता है? फल में। पादप का वर्धी भाग नहीं होता है फल। फल कितने प्रकार के होते हैं? तो फल दो प्रकार का होता है, एक सत्य फल और एक असत्य फल। तो सत्य फल और असत्य फल पर भी मैंने एक अलग वीडियो बनाया हुआ है, आप उसे देख लेना। अंडाशय से निर्मित होने वाले फल को क्या कहते हैं हम लोग? वास्तविक फल कहते हैं। वास्तविक फल। पुष्पीय भाग के फल में परिवर्तित होने वाले फल को क्या कहते हैं? इसे हम लोग फुट फल कहते हैं, यानी सॉरी कूट फल कहा जाता है, यानी कि असत्य फल, कूट फल मतलब असत्य फल।
नेक्स्ट है कि कौन सा सच्चा फल नहीं है? तो सेब, नाशपाती और काजू जो कि वो सत्य फल नहीं, वो असत्य फल होते हैं। सेब के फल में लाली का क्या कारण होता है? तो एंथोसाइनिन। ये अलग एक टॉपिक होता है कि पौधों में जैसे लाल रंग, पीला रंग या फिर जो उनमें जैसे कि हम जानते हैं करेले में जो कड़वाहट आता है वो सबका अलग-अलग कारण होता है। तो यहाँ पर भी वही चीज़ है कि सेब में, सेब के फल में लाली का कारण एंथोसाइनिन होता है। फलों में मीठे स्वाद का कारण होता है फ्रुक्टोज। फल शर्करा किसे कहते हैं? तो फ्रक्टोज को फल शर्करा कहते हैं। फ्रुक्टोज किस प्रकार की शर्करा है? तो मोनोसेक्राइड शर्करा है। नेक्स्ट है कि टमाटर क्या होता है? तो टमाटर एक प्रकार का फल है और टमाटर का लाल रंग होने का कारण होता है लाइकोपिन, ये आपको याद होगा। सामान्यतः किस फल का प्रयोग फल के रूप में नहीं होता है? तो टमाटर का इस्तेमाल फल के रूप में नहीं होता है। पपीते में पीले रंग का कारण क्या होता है? तो कैरिका जैंथिन, कैरिका जैंथिन के कारण पपीते का रंग पीला होता है। मिर्च में जो तीखा होता है, तीक्ष्णता होता है, इसका कारण क्या होता है? कैप्सेसिन, कैप्सेसिन की उपस्थिति के कारण। किसमें बहुबीजी फल नहीं पाया जाता? तो लीची में। मटर किस प्रकार का पौधा है? तो फलीदार पौधा है। कौन सा पादप अपने जीवन काल में केवल एक बार ही फूल और फल देता है? तो केला, ठीक है, केला। केले का कौन सा योग्य जो हिस्सा है, कौन सा खाने योग्य हिस्सा क्या कहलाता है? तो अंतःफल भित्ति और मध्य फल भित्ति, एंडोकार्प और मेसोकार्प दोनों होता है केले का खाने योग्य भाग। इसके बाद नेक्स्ट आता है कि हाल ही में हमारे वैज्ञानिकों ने केले के पौधे की एक नई और भिन्न जाति की खोज की है जिसकी ऊंचाई लगभग 11 मीटर तक जाती है। उसके फल का गुदा नारंगी रंग का है। यह भाग, यह भारत के किस भाग में खोजी गई है? तो अंडमान द्वीप में। नेस्कापिन किससे प्राप्त होता है? तो पोस्ता, पापी जो है पोस्ता, इससे प्राप्त होता है। अफीम का वनस्पति नाम आप थोड़ा याद रख लेना, वैसे इंपॉर्टेंट नहीं है। अफीम पोस्ता पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है? तो लैटेक्स से प्राप्त होता है। अफीम का मुख्य अवयव क्या होता है? तो मॉर्फिन होता है, मार्फिन। मार्फिन किससे प्राप्त होता है? तो अफीम के फल से प्राप्त होता है। दोनों प्रश्न घुमा करके पूछा गया। हेरोइन जो है, हेरोइन किससे प्राप्त होता है? अफीम पोस्ता से, अफीम पोस्ता से। संपूर्ण फलों को कितने भागों में विभाजित किया जाता है? तो तीन भागों में विभाजित किया जाता है संपूर्ण फल को। एक होता है आपका सरल फल, एक होता है समूह फल और एक होता है संग्रहित फल। तो ये तीन प्रकार के संपूर्ण फलों को। अब देखिए यहाँ पे आपसे पूछा है कि सरल फल कितने प्रकार के होते हैं। जैसे कि यहाँ पे तीन प्रकार से बांटा गया था ना कि संपूर्ण फलों को कितने भागों में विभाजित किया गया, तीन भागों में, सरल, समूह फल और संग्रहित फल। तो वापस से सरल फल कितने प्रकार के होते हैं, वहाँ पे छः प्रकार के होते हैं। तो ये छः प्रकार बताए गए हैं कौन कौन सा किसके अंतर्गत आता है, ठीक है। लेकिन ये इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए, ज़्यादा याद रखने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट आता है कि ऐसे फलों को क्या कहते हैं जिसके बाहरी छिलके और गुद्दे के अंदर एक सख्त गुठली होती है, तो उसे ड्रूप कहते हैं, ड्रूप, ठीक है, ड्रूप। लीची को फलों के किस प्रकार में रखा जाता है? तो ड्रूप के अंदर रखा जाता है क्योंकि इसमें भी तो गुठली होती है, ठीक है, गुठली। शुष्क फल कितने प्रकार के होते हैं? तो शुष्क फल नौ प्रकार के होते हैं। सरल आपने देखा छः प्रकार के, शुष्क फल नौ प्रकार के होते हैं। तो ये नौ प्रकार से फल जो है आप यहाँ पे देख पाएंगे, ठीक है।
अब नेक्स्ट आता है कि पुंज फल या फिर समूह फल कितने प्रकार के होते हैं, तो चार प्रकार के होते हैं। तो वापस से ये चार प्रकार के फल जो यहाँ पे आप देख पाएंगे, ये सब आप पीडीएफ में देख लेना, आराम से देखना होगा तो। संग्रह संग्रथिल फल कितने प्रकार के होते हैं, तो दो प्रकार के होते हैं, सिरोसिस और साइनो साइकोनस। तो ये दो प्रकार आप देख पाएंगे। नेक्स्ट आता है हमारा बीज। बीज के कितने भाग होते हैं, तो बीज के तीन भाग होते हैं, बीजपत्र, मूलांकुर और प्रांकुर। ठीक है, पौधे के बीज में एक खाद्य भंडार के रूप में कौन कार्य करता है, तो बीजपत्र कार्य करता है खाद्य भंडार के रूप में। पौधे भविष्य के लिए खाद्य को बीज के किस भाग में संग्रहित करते हैं, तो कोटिलेडोन, कोटिलेडोन के अंतर्गत अंदर जो कि संग्रहित करके रखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट आता है कि बीज अंकुरण के दौरान मूलांकुर विकसित होकर के किसका निर्माण करते हैं, तो जड़ का निर्माण करते हैं। बीज अंकुरण के प्रांकुर विकसित होकर के किसका निर्माण करते हैं, तने का। तो ऊपर हमने देखा था जड़ जब बात कर रहे थे, तना बात कर रहे थे, दोनों में हमने बताया था कि जड़ का विकास मूलांकुर से होता है और तने का विकास प्रांकुर से होता है। ठीक है, उसी तरह से पादप फल का खाने योग्य भाग कौन कौन सा होता है, तो ये कई बार क्वेश्चंस पूछा जाता है, तो इसको याद रखना ज़रूरी है। जैसे कि अगर हम बात करें कि गाजर, मूली, शलजम, चुकंदर, इनका कौन सा भाग खाते हैं हम लोग, जड़, यानी जड़ वाले फसल आप यहाँ पे देख पाएंगे। फल या पादप कह सकते हो। तना वाले जो होते हैं यहाँ पे देख सकते हैं आलू, प्याज, लहसुन, अदरक, हल्दी, केसर, ये सब इसके अंतर्गत आते हैं तना वाले। अनानास जो होता है परिपल पुंज होता है। तो इस तरह से आप सभी को याद रखिएगा क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है ये। सेब, नाशपाती जो हो गया, पुष्पासन, अमरूद, अंगूर, शरीफा का फल भित्ति खाते हैं, केला का मध्य और अंतःभित्ति यानी इंडोस्कॉर्प और मेसोस्कॉर्प दोनों होता है। आम, पपीता का मध्य फल भित्ति। तो ये भी मैंने एक बार अलग वीडियो में कराया हुआ है, आप उसको भी जाओ तो देख सकते हो, लेकिन ये थोड़ा सा याद रखना इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब जैसे कि लीची के बारे में अक्सर पूछा जाता है, लीची का खाने योग्य भाग को एरिल कहा जाता है, ये याद रखिएगा, एरिल। ठीक है, तो यहाँ तक आपका सब कुछ क्लियर है। अब इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है, विविध में थोड़ा सा क्वेश्चन दिया गया है, जैसे कि पौधे को परावैज्ञानिक विकिरण से होने वाले हानि को बचाने वाला वर्णक कौन सा, तो कैरे, कैरोटीनाइड होता है, कैरोटीनाइड बचाता है। सबसे पहला ट्रांसजेनिक पौधा कौन सा था, तंबाकू। कौन सा अनाज मानव निर्मित है, तो ट्रिटिकेल। नेक्स्ट आता है कि सुनहरे चावल में बीटा कैरोटीन जीन कहाँ से आता है, तो डैफोडिल से आता है। कार किस पेड़ से प्राप्त होता है, स्वेक क्वेक्स जो होता है, क्वेक्स से प्राप्त होता है। बीजों के प्रकीर्णन की सेंसर विधि पाई जाती है पोस्ते में। कौन सा पादप रेशा तने से प्राप्त होता है, सनई, जूट। कौन अनुवांशिक रूप से संश्लेषित पादप है, तो गोल्डन राइस। ठीक है, गोल्डन राइस। कुल मिलाकर की बात करें तो आज की इस वीडियो में इतने सारे प्रश्न थे जहां से कई बार कई तरह के प्रश्न पूछे गए। तो I hope कि अगर आपने वीडियो को यहाँ तक देखा है तो आप नीचे वीडियो में कमेंट में जय श्री राम ज़रूर लिख करके जाना, ताकि मुझे पता चले कि आप यहाँ तक वीडियो देखे हो। ठीक है, तो इस वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. Video को लाइक है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इस तरह की वीडियो आपको हमेशा मिलती रहती है। तो मिलते हैं हमको नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.